हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel Rekha's family food में। आज की हमारी रेसिपी है आलू और pohe ka paratha. तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। इन पराठों को तैयार करने के लिए हमने लिए हैं यहाँ पर तीन आलू मीडियम साइज़ के, एक बाउल पोहा, एक टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च और कुछ रोस्टेड मूंगफली। इनके अलावा हम कुछ मसाले लेंगे जो आप आगे देखेंगे। सभी आलू छीलकर धो लेंगे और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। हम इनको पानी में ही डाल रहे हैं ताकि आलू काले ना पड़े। आलू के सभी पीसेस को तीन से चार बार धो लेंगे ताकि इनका सारा स्टार्च निकल जाए। इस तरह से हमने सारे पीसेस धोकर रेडी कर लिए हैं। आलू के पीसेस अच्छी तरह से धोकर मिक्सर जार में ऐड करेंगे और साथ में ऐड करेंगे हरी मिर्च को टुकड़ों में कट करके। टमाटर को भी पीसेस में कट करके जार में ऐड कर देंगे और एक इंच अदरक का टुकड़ा साथ में ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों का पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पेस्ट बना लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मूंगफली। हमने मूंगफली रोस्ट कर कर ली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मूंगफली पहले इसलिए नहीं पीसी क्योंकि हमको इनका पेस्ट नहीं बनाना था। हमें इनको दरदरी रखना है इस तरह से। दरदरा होने की वजह से मूंगफली का टेस्ट बहुत अच्छा आता है पराठों में। कॉटन कपड़े में पोहे को डालकर अच्छी तरह से रगड़ कर पोंछ लेंगे। यहाँ पर हमको पोहे को धोना नहीं है, बल्कि अच्छी तरह से रगड़ कर पोंछ लेना है। पोहे को छलनी में डालकर साफ़ कर लेंगे। पोहे को हम धोएंगे नहीं, बल्कि छलनी से अच्छी तरह से छान कर साफ़ कर लेंगे। इसका पाउडर बनाएंगे। इस तरह से हमने पोहे को पीसकर पाउडर बना लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पोहे का पाउडर हल्का सा मोटा बनता है। यहाँ पर आप देखें, बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तीन चार चम्मच गेहूं का आटा ऐड करेंगे। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं। आटा या मैदे की मदद से हमारे डो में एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी। इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन जो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से भी कम मिर्च पाउडर। आप जितना तीखा रखना चाहते हैं उतनी मिर्च ऐड कर सकते हैं। धनिया पाउडर आधा चम्मच, चाट मसाला एक चम्मच, गरम मसाला पाउडर आधा से पौना चम्मच, नमक स्वाद अनुसार लगभग आधा चम्मच।
और थोड़ी सी दो चुटकी हींग। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपकी मर्ज़ी है तो ऐड करें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और साथ में ऐड करेंगे ऑयल या फिर घी। हमने जो आलू का पेस्ट तैयार किया है उसको बाउल में ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके एक सॉफ्ट मुलायम डो तैयार करेंगे। डो हमने तैयार कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। गाजर को कद्दूकस करके ऐड करेंगे इस तरह से। गाजर ऑप्शनल है, आपकी इच्छा है तो डालें, वरना स्किप कर दें। इस तरह से हमने एक डो तैयार कर लिया है और इस तरह से हाथों में तेल लगाकर डो को अच्छी तरह से सॉफ्ट करेंगे। 10 से 15 मिनट के लिए डो को ढककर छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए। डो को रखे हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इससे पराठा तैयार करेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा ले लेंगे। आपको जिस साइज़ का पराठा बनाना है उतना पेड़ा ले लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं। पेड़े में सूखा आटा लगाकर अच्छी तरह से बेलेंगे। पराठा साइड से थोड़ा सा फट जाता है, आप देख सकते हैं। तो एक ढक्कन की हेल्प से एकदम गोल कर लेंगे। आप चाहें तो बगैर कट किए हुए भी सेक सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अगर फिनिशिंग देना चाहें पराठा में तो इस तरह से ढक्कन से कट कर लें और एक बार हल्का सा बेलें और फिर सेक लें। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, ना बहुत ज़्यादा मोटा है और ना एकदम पतला। तवे को गैस पर गर्म करेंगे, ऑयल डालेंगे, अच्छी तरह से फैला देंगे और पराठा को तवे पर डालेंगे इस तरह से। मीडियम फ्लेम पर पराठा सेकेंगे दोनों साइड। एक साइड सिक जाएगा तब दूसरी साइड पलट देंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं पराठा बहुत अच्छी तरह से सिक कर तैयार हो गया है। पराठा प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह से हम अपने सारे पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। कुछ पराठे हमने छोटे बनाकर तैयार किए हैं। पराठों का साइज़ आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े रख सकते हैं और इनको हल्का सा मोटा भी रख सकते हैं। इस तरह से हमने प्लेटिंग कर ली है, साथ में सॉस लिया है। इस तरह से आलू और पोहे का पराठा बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है, तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं। वीडियो को पूरा देखें ताकि रेसिपी बहुत अच्छी तरह से समझ आए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.